पहले cover drives मारा करते थे, अब हम उसके कवर ड्राइव काफ़ी टाइम हो गए हैं, बस तरस गए हैं कवर ड्राइव babar azam के देखने को।
गाइस तो क्या हाल चाल आप सभी लोगों का, आप सब ठीक होंगे। Welcome to my YouTube channel CrickTalk With Saleem। और Pakistan versus New Zealand first semifinal of this T twenty world cup Sydney में खेला जा रहा है। Sydney में ऑब्वियसली का पाकिस्तानी 80 टू 90 परसेंट जो क्राउड होगा, सपोर्ट होगा पाकिस्तान को होगा। बट Sydney में जो रिकॉर्ड है, फर्स्ट बैटिंग का रिकॉर्ड ये है कि जो टीम टॉस जीत के पहले बैटिंग करती है, 90 परसेंट मैचेस जो है वो वर्ल्ड कप में उस टीम में जी उस टीम में अभी तक छः मैचेस हुए हैं Sydney के क्रिकेट ग्राउंड में, जिस टीम ने पहले टॉस जीत के बैटिंग की है, छः में से पाँच मैचेस उस टीम ने जीते हैं। तो जो भी टीम पहले टॉस जीतेगी वो बैटिंग ही करेगी। और दुआ करें कि पाकिस्तान babar azam पहले टॉस जीते। कहा कहने कहा यह जा रहा है कि आज जो है वो babar azam जो है ऑब्वियसली जो बड़े प्लेयर होते हैं ना वो बड़े मैचेस में स्कोर करते हैं। तो होपफुली इंशाल्लाह आज babar azam जो है वो अपना फिफ्टी बनाए या सेंचुरी बनाए। ये जो क्रिटिक्स हैं जो बाहर बैठ के बातें करते हैं, इनका मुंह बंद करें, क्योंकि ये लोग जो है ना वो एक वक्ती तौर पे हैं और ये एकदम से जो है ना किसी टीम के परफॉर्मेंस और उसका जितना भी उसकी कारकर्दगी होती है उसको बहुत जल्दी भूल जाते हैं, क्योंकि इनके दिमाग बहुत छोटे होते हैं। तो खैर हमारा हमेशा babar azam के साथ सपोर्ट है और I hope कि इंशाल्लाह आज भी वो स्कोर करेगा। और semi final में पाकिस्तान के अगेंस्ट न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड के ऊपर पाकिस्तान का वैसे मेंटली जो है वो एक you know उनके ऊपर हावी रहे। अभी हम ट्राई सीरीज़ जीते हैं, उससे पहले भी जितने भी नॉकआउट्स हुए हैं semi final वगैरह, उसमें पाकिस्तान ने ही मैचेस जीते हैं। तो ऑब्वियसली सब लोग भी ये कह रहे हैं कि इस वक्त जो है वो seventy percent to sixty to seventy percent chances Pakistan की जीतने के हैं। लेकिन ये है कि पाकिस्तान की जो ऑब्वियसली जो पावर प्ले है पाकिस्तान की, वो इनको इनको इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे जिस तरह करना चाहिए। इवन जिम्बाब्वे और जो नीदरलैंड्स हैं वो उनकी जो उनकी जो पावर प्ले की बैटिंग की अप्रोच थी वो अच्छी थी, लेकिन पाकिस्तान की अप्रोच बहुत कम है। I mean छः से भी कम उनका जो एवरेज स्कोर है पावर प्ले में, तो छः से छः छः के रन रेट के से हिसाब से जो है उनका पावर प्ले का।
पहले cover drives मारा करते थे, अब हम उसके कवर ड्राइव काफ़ी टाइम हो गए हैं, बस तरस गए हैं कवर ड्राइव babar azam के देखने को। तो इंशाल्लाह दुआ करें कि आज babar azam स्कोर करे। और Sydney में रिकॉर्ड ये है कि जो टीम पहले टॉस जीत के बैटिंग करती है मोस्टली वो मैचेस जीती है। वर्ल्ड कप का रिकॉर्ड है कि छः मैचेस हुए हैं, छः में से पाँच मैचेस उस टीम ने जीते हैं जिसने पहले टॉस जीत के बैटिंग की है। तो जो भी टीम आज टॉस जीतेगी वो बैटिंग करेगी। और I think Pakistan same combination के साथ जाएगी जो पहले की उनकी है। न्यूजीलैंड भी सेम कम्बिनेशन की जाए कम्बिनेशन के साथ जाएगी। तो let's see क्या होता है। I hope अभी बस दो घंटे का ही जो है वो देर है मैच स्टार्ट होने में, और इन हम अपनी टीम को बैठ के सपोर्ट करेंगे। Let's see.